हेलो एवरीवन, मैं एस के सिंह मेडिकल काउंसलर। आज मैं डिस्कशन करने वाला हूँ NEET PG 2023 एग्जामिनेशन को लेके, खास करके POSTPONEMENT को लेके होगा या नहीं होगा, इंटर्नशिप डेट को लेके। NEET PG का 2023 का एग्जाम का डेट है वो फिफ्थ मार्च 2023 रखा गया है और इंटर्नशिप का डेट है वो थर्टी फर्स्ट जून 2023 रखा गया है। इसी बीच मैं आपको बता दूं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन है जो मेडिकल का, बहुत सारे ऐसे एसोसिएशन है मेडिकल का, वो लगातार कोशिश कर रहे हैं, जो इनका चीफ लीडर हैं वो लगातार कोशिश कर रहे हैं कि NEET PG 2023 का जो एग्ज़ाम है वो at least two to three month के लिए पोस्टपोन किया जाए, एक्सटेंड किया जाए, क्योंकि इंटर्नशिप का जो डेट है वो थर्टी अगर रखा जाता है, काउंसलिंग होगा वो थर्टी जून के बाद ही होगा, यानी कि अगस्त में होगा। वैसे भी आपको थ्री टू फोर मंथ का डिले होगा, तो क्यों ना एग्ज़ाम को डिले कर दिया जाए ताकि स्टूडेंट और अच्छे से तैयारी करेंगे, या फिर जो स्टूडेंट जिनका इंटर्नशिप कंप्लीट सेम टाइम पे नहीं हो पा रहा है, ऑन टाइम नहीं हो रहा है, वो भी एलिजिबल हो जाएंगे। ओवरऑल अगर बात किया जाए तो NEET PG 2021 में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला था, NEET PG 2022 में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला था। इंटर्नशिप का डेट था वो काफ़ी कम था और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो एलिजिबल नहीं हुए थे, इसकी वजह से डेट को काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंड किया गया था और इस बार भी एक्सटेंड किया गया है हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा, इसे थर्टी जून 2023 की गई है। लेकिन इसी बीच लगभग फोर ऐसे स्टेट है जिन स्टेट का स्टूडेंट अभी एलिजिबल नहीं हो रहे हैं, ऐसे में बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश जैसे स्टेट हैं। इन स्टेट में लगभग nine to ten thousand student हैं जो इनएलिजिबल हो रहे हैं। अगर इसे थर्टी फर्स्ट तक किया जाएगा तो ये एलिजिबल हो सकते हैं। वैसे ये संभव है कि ये थर्टी फर्स्ट तक किया जाएगा, लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी मुद्दा ये आ रही है कि बहुत सारे सोशल मीडिया पे जो जेन्युइन चीज़ें होती हैं इनके सपोर्ट में या फिर न्यूज़ चैनल होते हैं या फिर बहुत बड़े-बड़े जो लीडर होते हैं जो स्टूडेंट को, जो डॉक्टर्स को सपोर्ट में आए हैं, क्योंकि ये जेन्युइन, जेन्युइन रीजन है, इसलिए लोग सपोर्ट कर रहे हैं। उम्मीद ऐसा आप लग रहा है कि NEET PG 2023 का जो एग्ज़ाम का डेट है इसे बढ़ाई भी जा सकती है, क्योंकि थ्री टू फोर मंथ का गैपिंग दिखने को मिलेगा एग्ज़ाम से काउंसलिंग के बीच में। तो क्यों ना मैं एग्ज़ाम को डेट ही बढ़ा दूं। अगर, अगर एग्ज़ाम का डेट बढ़ाता हूं तो आने वाले जो स्टूडेंट हैं जिनका NEET PG 2022 में जो काउंसलिंग कर रहे थे उनको one to, one year one month का जिनको समय मिला था या फिर one point, one two, two month का जिनको समय मिला था वो अच्छे तरीके से अपना रिपीट करेंगे, और जिनको पहले से ही काफ़ी अच्छा प्रिपरेशन है वो और अपने आप को डेवलप कर सकते हैं। इसमें किसी को किसी तरीके के ऐतराज़ नहीं होना चाहिए। जैसे मैंने एक वोटिंग कराया था, उस वोटिंग में लगभग आपको दिख रहा होगा 45% स्टूडेंट हैं जो चाहते हैं कि NEET PG 2023 का जो एग्ज़ाम है ऑन टाइम किया जाए, और fifty five percent, sorry, forty five percent चाहते हैं कि ऑन टाइम हो, हो एग्ज़ाम, और 55% चाहते हैं कि ये एग्ज़ाम है वो ऑन टाइम नहीं हो। तो इस कंडीशन में अगर बात किया जाए तो 50-50 का लगभग रेशियो दिख रहा है। 50% स्टूडेंट चाहते हैं कि एग्ज़ाम जो है ऑन टाइम हो और 50% स्टूडेंट चाहते हैं कि एग्ज़ाम जो है इसका डेट को बढ़ा दिया जाए। और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका अभी तक प्रिपरेशन उतना अच्छा नहीं है और जिनको अच्छा नहीं होगा वो अपना अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी आपको अच्छा तैयारी है तो इससे बेटर और भी आप कर सकते हैं। यहाँ तक कि आपको बता दूं कि स्टूडेंट के सपोर्ट में एबीपी न्यूज, जी न्यूज, साथ में आपको अगर बात किया जाए एनडीटीवी भी कवर कर रही है और बहुत सारे जो एसोसिएशन है, जो डॉक्टर के लीडर हैं, जो चीफ हैं, वो भी लगातार कोशिश कर रहे हैं कि NEET PG 2023 का जो एग्ज़ाम का डेट है इसे बढ़ा दिया जाए, साथ में इंटर्नशिप का डेट है वो थर्टी फर्स्ट जुलाई 2023 कर दिया जाए। इसी बीच बात किया जाए तो हेल्थ मिनिस्ट्री की अगर बात किया जाए तो हेल्थ मिनिस्टर है वो अभी बाहर गए हुए हैं, ये मंडे या फिर ट्यूसडे तक या फिर संडे मंडे या फिर ट्यूसडे तक वापस आएंगे, तभी इसके ऊपर डिस्कशन होगी। तो संडे मंडे या फिर ट्यूसडे को इसका फाइनल डिसीजन आएगा। जैसे ही ऑफिशियली ये डिसीजन आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। उम्मीद अब लग रहा है कि NEET PG 2023 का जो एग्ज़ाम का डेट है इसे हो सकता है कि कुछ मंथ के लिए टाल दिया जा सकता है और साथ में इंटर्नशिप का डेट है ये तो फाइनलाइज हो चुका है कि थर्टी फर्स्ट जुलाई तक कर दी जाएगी। हेल्थ मिनिस्ट्री इसके ऊपर गौर करेंगे, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं वो लगातार ऑफिशियल मीटिंग कर रहे हैं एनएमसी से, एनबी से और साथ में हेल्थ मिनिस्ट्री से है वो संडे मंडे या फिर ट्यूसडे को मीटिंग होगा। मीटिंग के बाद सारे फैसले ली जाएगी, क्या प्रॉब्लम है, किस तरीके के जेन्युइन स्टूडेंट को रीजन है। ये रीजन बिल्कुल जेन्युइन है। अगर ये रीजन अगर आपके साथ हो, मेरे साथ हो, किसी भी तरह के स्टूडेंट के साथ हो, किसी भी तरीके के डॉक्टर के साथ हो, तो ये जेन्युइन बिल्कुल जायज़ है। क्योंकि two to three month NEET PG 2023 का अगर एग्जाम फिफ्थ मार्च को होता है और counselling आपको थर्टी फर्स्ट जुलाई के बाद अगर स्टार्ट होता है या फिर थर्टी जून के बाद स्टार्ट होता है तो इसके बीच में three two to four month का गैप दिखने को मिल रहा है। तो क्यों ना मैं NEET PG 2023 का जो एग्ज़ाम का डेट है इसे ही एक्सटेंड कर दिया जाए और जो counselling और एग्ज़ाम के बीच का जो गैपिंग हो वो वन मंथ के हो जाए। तो इसमें जो स्टूडेंट का प्रिपरेशन अच्छा नहीं है और जो अभी counselling कर रहे थे, counselling में उनको समय नहीं मिल, मिल पाया प्रिपरेशन के लिए, वो भी प्रिपरेशन कर लेंगे। और जिनको पहले से स्ट्रॉन्ग प्रिपरेशन हो चुका था ऑलरेडी, वो भी और अच्छा अपने आप को बूस्टअप करेंगे। और जिन्हें गवर्नमेंट सीट मिलना चाहिए था वो और बेटर गवर्नमेंट सीट ले सकते हैं। जैसे गवर्नमेंट में आपको अगर सर्जरी का सीट मिल पा रहा है तो आपको हो सकता है रेडियोडर्मा मेडिसिन पीडिया जैसे ब्रांच मिलेंगे, या फिर अगर आपको एनेस्थीसिया के जैसे सीट के लायक आपको तैयारी हुई है तो हो सकता है कि आपको मेडिसिन मिल जाए, सर्जरी मिल जाए, तो आप अपने अपना प्रिपरेशन है इसको और बूस्टअप कर सकते हैं। तो ये सभी का राय ऐसा ही होना चाहिए, क्योंकि सारे जो doctors हैं वो आपके ही ऑर्गेनाइजेशन से मिले जुले हैं, तो आप किसी को छोटा मत समझिए, सबको एक समान आंकिए ताकि आने वाला भविष्य हो वो सही हो। बाकी आप लोग अगर पेड गाइडेंस चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, वहाँ से आप कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। हमारे यहाँ पेड सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है, ये अभी स्टार्टिंग से लास्ट तक दी जाती है। जैसे ही काउंसलिंग स्टार्ट होती है हम लोग एक एक करके आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, कैसे सीट मिलेंगी, क्या आपके रैंक है, इस रैंक पे गवर्नमेंट मिलेंगे, प्राइवेट मिलेंगे, किस तरीके की सीटें मिल सकती है, कैसे काउंसलिंग करना है, चॉइसेस कैसे फिल करना है, ये सारा इन्फॉर्मेशन हम लोग प्रोवाइड करते हैं। जी हाँ दोस्तों, बाकी जो भी हमारे पास लेटेस्ट अपडेट, लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आएगा मैं आपको पहुँचाने की कोशिश करूँगा। फिलहाल के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.